कंप्यूटर।
चलो आज पापा के कंप्यूटर पर बैठकर इससे होने वाले लाभों को जाना जाए। ओह, मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा कि इसे चलाऊं कैसे।
तभी कंप्यूटर से आवाज़ आती है, हेलो बंटी, क्या ढूंढ रहे हो?
अरे, ये कौन बोला? लगता है ये आवाज़ कंप्यूटर से आ रही है।
मैं बोल रहा हूँ बंटी, मुझे पता है कि तुम मुझे चलाना नहीं जानते। आओ, मैं तुम्हें अपने विभिन्न अंगों से मिलवाता हूँ।
अच्छा,
मैं टाइपराइटर की तरह दिखता हूँ। मेरा काम सूचनाओं को कंप्यूटर तक पहुंचाना है। लोग मेरे माध्यम से ही कंप्यूटर को आदेश देते हैं। मेरे बिना तो कंप्यूटर में कोई काम हो ही नहीं सकता।
तुम्हारे बटन को दबाने पर टक-टक की आवाज़ें आ रही हैं, जैसे कि किसी वाद्य यंत्र से आती है।
मैं चूहे की तरह छोटा सा दिखता हूँ। अगर तुमने कभी चूहा देखा है तो तुम मुझे आसानी से पहचान सकते हो। मेरे दो भाग होते हैं और ज़रूरत के मुताबिक लोग इसे दबाते हैं। मैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी उपकरण हूँ।
सच में, तुम चूहे जैसे ही दिखते हो।
जैसे लोग अपने मस्तिष्क का प्रयोग विभिन्न कार्यों के लिए करते हैं, वैसे ही मैं भी कंप्यूटर का मस्तिष्क हूँ। मुझे लोग प्रोग्राम के द्वारा आदेश देते हैं। मेरा मस्तिष्क बहुत तेज है। मैं अत्यंत तेज गति से गणना कर सकता हूँ और सूचनाओं का विश्लेषण कर सकता हूँ। जब भी मुझसे कोई जानकारी मांगी जाती है तो मैं उसे तुरंत प्रस्तुत कर देता हूँ।
बिल्कुल मेरी तरह। <laughs>
तुम लोगों ने टेलीविज़न तो ज़रूर देखा होगा। मुझे देखकर तुम्हें टेलीविज़न की याद आएगी। मैं टेलीविज़न की तरह दिखता हूँ। सीपीयू जो भी आदेश मुझे देता है, उसे मैं दिखाता हूँ। मेरे बिना सीपीयू अधूरा है। सब लोग मुझ पर ही आँखें जमाए रहते हैं।
तभी तुम इतना इतरा रहे हो।
अगर किसी को छपी हुई सामग्री चाहिए होती है तो वो मेरा प्रयोग करता है और मैं कागज़ पर सूचनाएँ छाप कर देता हूँ। ऐसा समझ लो कि सभी किताबों को छापने के लिए मेरी सहायता ली जाती है।
तो क्या मेरी किताब भी तुमने ही छापी है?
ऐसा ही समझ लो।
हम सब एक साथ मिलकर काम करते हैं और एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। मेरा प्रयोग इंटरनेट के द्वारा सूचनाओं के आदान प्रदान में, बैंकों में हिसाब किताब रखने में, पढ़ाई लिखाई में, रेल टिकट के आरक्षण में, मौसम के पूर्वानुमान में, चिकित्सा में, मनोरंजन, खेलकूद तथा संगीत में किया जाता है।
हाँ, मैंने देखा है कि टिकट काउंटर पर एक व्यक्ति बैठकर टक-टक करता रहता है।
कार्टून फ़िल्म तो बच्चे बड़े चाव से देखते हैं।
कार्टून का तो नाम ही मत लो, ये तो मेरी कमज़ोरी है, खास तौर से छोटा भीम।
तकनीकी के विकास से अब मुझे चलाना बहुत सरल हो गया है। मैं यूँ ही लोगों के काम आता रहूँगा।
तो क्या मैं तुम्हें चला सकता हूँ?
हाँ हाँ क्यों नहीं, लेकिन इसके लिए तुम्हें थोड़ा और बड़ा होना होगा।
ओह, मैं कब बड़ा होऊँगा?
जल्दी ही हो जाओगे जब तुम मन लगाकर पढ़ाई करोगे। Bye bye.
Bye bye.